अब हम बोहर्स मॉडल Of Atom के बारे में पढ़ते हैं। तो बोहर, जो नील बोहर साइंटिस्ट थे कोपनहेगन के, उन्होंने जो रदरफोर्ड मॉडल एटम का था उसमें जो कमियां थी उनको दूर करने के लिए एक नया मॉडल प्रपोज किया। उसमें जो और जो उसमें इम्प्रूवमेंट की कि कुछ ही स्पेशल ऑर्बिट्स जो डिस्क्रीट मतलब अलग स्पेशल ऑर्बिट्स में ही इलेक्ट्रॉन रह सकते थे एटम के बीच में, हर जगह नहीं हो सकते थे। एक तो ये चीज थी। दूसरी, जब इन डिस्क्रीट ऑर्बिट्स के अंदर जब इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा तो वो रेडिएट नहीं करेगा एनर्जी। तो जो ये रदरफोर्ड मॉडल में जो कमी थी वो बोर मॉडल के अंदर उसकी फिर दूर दूर हो गई जो कमी। तो ये जो ऑर्बिट्स या शेल्स जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन घूमेगा उसको नाम दिया गया एनर्जी लेवल्स। तो ये एटम के एनर्जी लेवल्स दिखाए हैं। सेंटर में न्यूक्लियस है, ये पहला शेल है, ये दूसरा, तीसरा, चौथा ऐसे दिखाया हुआ है। तो इनको के से शुरू किए गए नाम, सबसे अंदर जो है उसका के, एल, एम, एन ऐसे नाम दिए गए। तो एन से भी डिनोट कर सकते हैं इसको, N one, N two, N three, N four, इस तरीके से ये एनर्जी लेवल्स एटम के दिखाए गए हैं। तो न्यूट्रॉन्स के बारे में जानते हैं। उन्नीस सौ बत्तीस में साइंटिस्ट थे जे चैडविक, उन्होंने डिस्कवर किया कि एक और तरह का सब एटॉमिक पार्टिकल होता है जिसका कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन उसका मास करीबन प्रोटॉन के बराबर ही होता है। तो उन्होंने इसका नाम दिया न्यूट्रॉन। तो न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं, हाइड्रोजन में नहीं होता, क्यों? हाइड्रोजन में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन ही होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता। इसके अलावा जो सारी एलिमेंट्स हैं उसके अंदर न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो न्यूट्रॉन को स्मॉल एन से डिनोट किया जाता है, लिखा जाता है। तो मास जो एटम का है वो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के जो न्यूक्लियस, जो न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट हैं उनके मास के बराबर ही एटम का मास होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के मास तो निग्लिजिबल होते हैं। तो तीन सब एटॉमिकल, सब एटॉमिक पार्टिकल्स हमें पता लग गए। एक तो इलेक्ट्रॉन्स जो चारों तरफ घूमते हैं और न्यूक्लियस के बीच में जो रहते हैं वो हैं प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। तो प्रोटॉन्स पॉजिटिव चार्ज होता है, वो भी न्यूक्लियस के अंदर होते हैं। न्यूट्रॉन्स न्यूट्रल होते हैं, कोई चार्ज नहीं होता, वो भी न्यूक्लियस में होते हैं और चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं, वो नेगेटिव चार्ज होता है।
तो आगे हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो चारों तरफ ऑर्बिट्स या जो शेल्स के अंदर किस तरीके से उनकी डिस्ट्रीब्यूशन होती है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन साइंटिस्ट जो बोहर और बरी, उन्होंने ये सजेस्ट की थी। तो कुछ रूल, रूलों, कुछ रूल्स हैं जिनके तहत ये इलेक्ट्रॉन्स अलग-अलग एनर्जी लेवल्स या शेल्स के अंदर ही रह सकते हैं। तो, तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर किसी शेल में रह सकते हैं कि मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स एक शेल में रह सकते हैं, तो वो उसके लिए फार्मूला है टू एन स्क्वायर। जो एन है वो ऑर्बिट है, जैसे ये इसमें दिखाया था जो पहला ऑर्बिट था वो वन, दूसरा ऑर्बिट टू, थ्री, फोर, ये एनर्जी लेवल्स भी कह सकते हो, ये पहला एनर्जी लेवल, दूसरा। तो इस पहले एनर्जी लेवल में कितने हो सकते हैं, टू एन स्क्वायर। एन तो वन है तो वन का स्क्वायर वन, तो इसमें टू ही रह सकते हैं। तो सेकंड जो ऑर्बिट है उसमें टू एन स्क्वायर, एन अगर टू होगा तो टू का स्क्वायर फोर, और फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट, दूसरे ऑर्बिट में एट रह सकते हैं। तो इसमें ये दिखाया हुआ है के शेल जो है उसमें टू एन स्क्वायर, जो पहली जो एनर्जी लेवल है जिसको के शेल कहते हैं, उसके अंदर एन, एन को रिप्लेस कर दिया हमने वन से, तो one raise to power two तो वन ही होता है, टू मल्टीप्लाई बाई वन टू, तो इसमें दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं पहले ऑर्बिट में। एल में two multiply by two raise to power two, तो ये एट हो गया, तो एल शेल जो है या एल एनर्जी लेवल उसमें आठ रह सकते हैं। तीसरा एम शेल है, एम में two multiply by three raise to power two, three raise to power two होता है सिक्सटीन, और सिक्सटीन प्लस मल्टीप्लाई, अ, नहीं, थ्री रेज टू पावर टू होते हैं नाइन, नाइन मल्टीप्लाई बाई टू एटीन, तो एटीन हो सकते हैं एम शेल के अंदर। ऐसे ही एन शेल में थर्टी टू हो सकते हैं, और इस तरीके से सो ऑन। तो और एक और दूसरी ध्यान देने वाली बात है, जो आख, जो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स आउटर मोस्ट शेल है, जो सबसे बाहर वाला शेल है, उसके अंदर आठ ही हो सकते हैं, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। और इलेक्ट्रॉन्स, अ, बाहर वाली शेल में तब तक नहीं हम जाएँगे, रखेंगे जब तक अंदर वाली शेल पूरी ना हो गई हो। सपोज किसी, अ, उसके अंदर दो एनर्जी लेवल्स में इलेक्ट्रॉन है, तो फर्स्ट में दो इलेक्ट्रॉन जैसे चाहिए तो दो पूरे हो जाएँगे, तो फिर जो इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे वो ऊपर वाली शेल्स के अंदर स्टेप वाइज मतलब अंदर से बाहर की तरफ चलेंगे। तो ये नीचे इस फिगर के अंदर जो पहले 18 एलिमेंट्स हैं हमारे पीरियोडिक टेबल के, उनके बारे में दिखाया गया है कि जैसे हाइड्रोजन में अंदर ये न्यूक्लियस है, बाहर एक इलेक्ट्रॉन है, हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन है शेल में, लिथियम के अंदर फर्स्ट के अंदर सिर्फ दो ही आ सकते हैं, अगले में आठ आ सकते हैं, तो आठ की जगह इसके पास तो तीन ही इलेक्ट्रॉन्स थे लिथियम में, तो एक बाहर हो गया। तो इस तरीके से ये सब मैं बता रखा है। जैसे कार्बन के अंदर टोटल इलेक्ट्रॉन सिक्स हैं, तो पहली शेल में दो और बाहर वाली शेल में चार। आप इस तरीके से एल्युमिनियम में देखिए, जो फर्स्ट शेल है उसमें दो, जो इसको के कहेंगे, के शेल में टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, एल में एट हैं और के एल एम, एम में थ्री हैं। तो इस तरीके से ये अलग-अलग सब बता रखा है। तो वेलें-, वेलेंसी जो हमने पढ़ी थी पीछे भी चैप्टर में, उसको देखते हैं क्या होता है। तो अभी हमने सीखा कि इलेक्ट्रॉन्स अलग-अलग शेल्स में या ऑर्बिट्स में पाए जाते हैं एटम के अंदर। तो आखिरी आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एटम के अंदर, उनको वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। तो जो बोहर बरी जो ये हम पैटर्न स्कीम जो हम देख रहे हैं, उसमें आखिरी जो, जो शेल है उसमें मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, जो हमने अभी देखा। तो जिस, जिसकी शेल में आखिरी, आखिरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स पूरे होते हैं उसको हम कंप्लीट शेल बोलेंगे, वो ज्यादा केमिकली एक्टिव नहीं होगा। तो मतलब उसकी वैलेंसी जीरो होगी अगर किसी के एलिमेंट के आउटर मोस्ट शेल के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं तो। और हीलियम ऐसा है, हीलियम भी एक इनर्ट एलिमेंट है। हीलियम के उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और आउटर मोस्ट शेल क्योंकि उसके दो ही इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं जो के के अंदर, तो वो भी कम रिएक्टिव होगा। तो इस टेबल के अंदर दिखाया गया है कि कंपोजिशन जो पहले 18 एलिमेंट्स हैं उनकी इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन बताई गई है कि एलिमेंट का जो हाइड्रोजन है उसका सिंबल H हो गया, एटॉमिक नंबर उसका वन हो गया। एटॉमिक नंबर होता है कि उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स उस एलिमेंट में है, उस एलिमेंट के एटम में है, या कितने प्रोटॉन्स हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की क्वांटिटी हमेशा एक एटम में बराबर ही होती है, तभी उनका चार्ज आपस में न्यूट्रलाइज करेंगे और ओवरऑल जो एटम होता है वो न्यूट्रल होता है। तो एटॉमिक नंबर वन हो गया, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इसमें वन हो गए, न्यूट्रॉन्स होते नहीं है, सिर्फ हाइड्रोजन ही ऐसा एलिमेंट में इसमें न्यूट्रॉन नहीं होते। इलेक्ट्रॉन इसमें एक हो गया, तो शेल जो फर्स्ट शेल है उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन है। इसको शेल पूरा करने के लिए फर्स्ट शेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं मैक्सिमम, तो इसको एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो इसकी वैलेंसी होगी वन। या तो ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, ये ये एक इलेक्ट्रॉन और एक्सेप्ट कर सकता है। हीलियम जैसे एलिमेंट है उसका एटॉमिक नंबर टू है, तो प्रोटॉन्स भी उसमें टू ही होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स भी टू ही होंगे, लेकिन न्यूट्रॉन्स भी इसमें टू हैं। ज्यादातर आप देखोगे कि नीचे इसके अंदर प्रोटॉन्स और जो न्यूट्रॉन्स हैं वो सब में बराबर है, लेकिन आप नीचे जाके जो जो हायर एलिमेंट्स हैं उसमें देखोगे प्रोटॉन्स 18 है, न्यूट्रॉन्स 22 हैं। तो प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स जरूरी नहीं है बराबर हों, लेकिन प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स हमेशा बराबर होंगे, प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स हमेशा बराबर होंगे, क्योंकि वो चार्ज न्यूट्रलाइज हो जाएगा एटम का। तो इसमें हीलियम के अंदर आप देखोगे कि जो आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स थे, तो के जो एनर्जी शेल है या हमारा जो एनर्जी लेवल है उसमें दो ही आ सकते हैं, तो दो आ गए, तो इसकी वैलेंसी जीरो है, क्योंकि इसको और नहीं चाहिए, दो मैक्सिमम आ सकते थे, दो आ गए। लिथियम है, उसका एटॉमिक नंबर थ्री है, प्रोटॉन्स थ्री हैं और आखिरी शेल में इलेक्ट्रॉन्स भी थ्री हैं, तो फर्स्ट शेल में तो दो आ गए उसके, नेक्स्ट शेल में वन है, तो ये एक डोनेट कर सकता है, तो इसकी वेलेंसी वन है। ऐसे ही बेरिलियम के फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो पहली शेल में दो आ गए, आखिरी उससे अगली में दो हैं, तो उसकी वैलेंसी दो हो गई। बोरोन की इस तरीके से पांच को डिवाइड किया टू और थ्री के अंदर, थ्री वैलेंसी है इसकी। आगे बढ़ते रहेंगे। अब ये देखिए आपकी नाइट्रोजन जो है इसके सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं इसके अंदर, फर्स्ट में तो दो आ गए, अगली शेल जो के के बाद एल शेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसको आठ पूरे करने के लिए तीन और चाहिए, तीन और एक्सेप्ट कर सकता है। तो या तो ये पांच डोनेट करे अपने या तीन एक्सेप्ट करे, क्योंकि पांच डोनेट करना मुश्किल है और तीन एक्सेप्ट करना आसान है आठ पूरे करने के लिए, तो इसकी वैलेंसी थ्री है। ऐसे ही ऑक्सीजन है, उसके फर्स्ट आठ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं टोटल, फर्स्ट में शेल के अंदर दो हैं, अगली शेल के अंदर छह हैं, इसको अपनी आठ पूरे करने के लिए शेल में दो और चाहिए, तो दो इसकी वैलेंसी है। तो आप ये देखेंगे कि जिनके अंदर शुरुआती के अंदर जो एलिमेंट्स जो हैं उनके अंदर वैलेंसी तो बराबर है जितने इलेक्ट्रॉन्स आखिरी शेल के अंदर हैं, लेकिन जैसे चार से ज्यादा बढ़ते हैं तो ये उल्टे हो जाते हैं कि जैसे पांच हुए तो उसको आठ पूरा करने के लिए तीन चाहिए, तो वैलेंसी जितने चाहिए इलेक्ट्रॉन्स और एक्सेप्ट कर वैलेंसी आठ पूरा करने के लिए उतने बन गए। अभी नियॉन जो है उसके अंदर दस इलेक्ट्रॉन्स हैं टोटल, फर्स्ट शेल में दो हैं और सेकंड शेल में आठ हो गए पूरे, तो इसको तो आठ चाहिए थे, शेल में आठ ही हो गए, और कोई ना ये एक्सेप्ट करने में इंटरेस्टेड, तो इसकी वैलेंसी जीरो है। तो जीरो होने के कारण ये ज्यादा रिएक्टिव भी नहीं होंगे। नियॉन इनको इनर्ट गैसेस भी कहते हैं, इनर्ट मतलब ज्यादा एक्टिव नहीं है, ये रिएक्ट नहीं करती आसानी से।
तो ये और भी आगे देख रख, देख, देख रखे हैं। फॉस्फोरस एक स्पेशल जैसे इसमें दिख रहा है आपको, इसके अंदर पंद्रह इलेक्ट्रॉन्स हैं, फर्स्ट में टू आ गए, सेकंड पूरी कंप्लीट हो गई एट, थर्ड में पहुँच गए, थर्ड में फाइव हैं। तो या तो ये पाँच डोनेट कर सकता है या तीन एक्सेप्ट कर सकता है। तो इसकी वैलेंसी थ्री भी है, फाइव भी है। कई जगह पे ये पाँच इलेक्ट्रॉन्स डोनेट कर देता है, कई जगह पे तीन एक्सेप्ट भी कर लेता है। आर्गन जाके ये इनर्ट है, उसमें जीरो वैलेंसी है इसकी, क्योंकि आखिरी दोनों शेल्स पूरी हैं और फर्स्ट तीनों शेल्स पूरी हैं, के एल एम, आखिरी में एट ही हो सकते हैं मैक्सिमम। तो ये हमने पहले अठारह एलिमेंट्स का जो है वो देखा। तो जो कंबाइनिंग कैपेसिटी है एटम्स की, कि औरों के साथ कितना कंबाइन हो सकता है वो एटम्स, वो डिपेंड करता है कि उसकी जो वैलेंसी के ऊपर, कि आखिरी जो शेल है उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स या डोनेट कर सकता है या वो कितने एक्सेप्ट कर सकता है। अगर आखिरी शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो जाते हैं तो उसको ऑक्टेट कहते हैं। ऑक्टेट शब्द बना है आठ से, एट से, तो उसको कहेंगे कि वो आ, मतलब वो ही पोजेसेस, उसके पास ऑक्टेट पूरा है अपना। तो आठ अगर पूरे हो जाएँगे आउटर मोस्ट शेल में तो रिएक्ट भी कम करेगा, जैसे हमने ऊपर देखा आर्गन, हीलियम, इस तरह की चीजें थी। तो रिएक्ट कैसे करते हैं जो एटम्स हैं, या तो वो शेयर करेंगे अपने आखिरी जो शेल के इलेक्ट्रॉन्स या गेन करेंगे। तो लूज या गेन करने इलेक्ट्रॉन से रिएक्शंस होती हैं। तो जितने इलेक्ट्रॉन्स गेन करे या लूज करें ऑक्टेट पूरा करने के लिए आउटर मोस्ट शेल के, तो उसको हम कहते हैं वैलेंसी। वो जितने जो उसको वैलेंसी के बारे में पिछले चैप्टर में भी हमने पढ़ा था। जैसे कि एग्जांपल है हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, इनके आखिरी शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर सकते हैं, ये दे सकते हैं दूसरों को, तो इनकी वैलेंसी वन है, वन मानी जाएगी। तो मैग्नीशियम और एल्शियम, एल्युमिनियम जो है, मैग्नीशियम के ऐसे ही टू इलेक्ट्रॉन्स थे आखिरी शेल में, तो वो दो दे सकता है, उसकी दो वैलेंसी है, एल्युमिनियम की थ्री वैलेंसी है। अगर पूरी आठ एटम, आठ इलेक्ट्रॉन्स आखिरी आउटर मोस्ट शेल में पूरे हैं, तो उसकी वैलेंसी किसी और तरीके से, अगर पूरे होने के करीब हैं आठ पूरे होने के करीब है तो वैलेंसी अलग तरीके से जैसे हमने ऊपर देखा पाई जाएगी। सपोज फ्लोरीन के अंदर सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर मोस्ट शेल में, तो उसकी वैलेंसी सात भी बोल सकते हैं, लेकिन उसको सात इलेक्ट्रॉन्स लूज करने में ज्यादा एनर्जी लगेगी और एक इलेक्ट्रॉन गेन करने में कम मेहनत लगेगी, तो उसकी वैलेंसी आठ में से एक माइनस, मतलब आठ पूरा करने के लिए उसे एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो उसे एक वैलेंसी मानी जाएगी फ्लोरीन की। तो ऑक्सीजन की भी ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हैं हम हर सब मेटल्स की। अब हम देखते हैं कि एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर जो है, तो, तो एटॉमिक नंबर और मास नंबर के बारे में जानते हैं। एटॉमिक नंबर पहले जानते हैं क्या होता है। ये हमें पता है कि जो प्रोटॉन्स न्यूक्लियस के अंदर होते हैं एटम के, तो कितने प्रोटॉन्स उस एटम में हैं वो डिटरमाइन करते हैं उसका एटॉमिक नंबर क्या है। और एटम, एटॉमिक नंबर को हम Z से डिनोट करते हैं, बड़े कैपिटल Z से लिखते हैं। तो जितने भी एटम्स होते हैं उस एलिमेंट के, सपोज ऑक्सीजन के पूरी दुनिया में जितने भी एटम्स हैं ऑक्सीजन के, सबका एटॉमिक नंबर सेम ही होगा। एटॉमिक नंबर मतलब उसके न्यूक्लियस के अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं। जैसे हाइड्रोजन का जो उसमें न्यूक्लियस में एक प्रोटॉन होता है तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर हो गया वन। ऐसे ही कार्बन का एटॉमिक नंबर है सिक्स, मतलब कि कार्बन के अंदर न्यूक्लियस के अंदर सिक्स प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं। तो एटॉमिक नंबर को कैसे डिफाइन करेंगे कि टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने प्रेजेंट है उसके न्यूक्लियस के अंदर एटम के, तो उसको एटॉमिक नंबर बोलेंगे। एटॉमिक, अब दूसरा है मास नंबर। मास नंबर होता है कि टोटल प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स कितने प्रेजेंट हैं न्यूक्लियस के अंदर, उस नंबर को हम मास नंबर कहते हैं। अभी तक हमें यह पता लग गया कि जो न्यूक्लियस में दो ही तरह के पार्टिकल्स होते हैं, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। इन दोनों को, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को मिला के न्यूक्लियॉन्स भी कहते हैं। तो जो टोटल मास होता है, क्योंकि चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं, उनका मास तो निग्लिजिबल है, ना के बराबर होता है। तो मेन जो एटम का मास है वो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स के कारण ही होता है। तो मास नंबर हम कहते हैं कितने प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट हैं एटम के अंदर। अब कार्बन का जो मास नंबर है वो 12U है, क्योंकि इसमें छह प्रोटॉन्स हैं इसके न्यूक्लियस में और छह न्यूट्रॉन्स, तो 12U बन गया सिक्स प्लस सिक्स। ऐसे ही अल्यूमिनियम का जो मास नंबर है वो 27 है, क्योंकि इसमें 13 प्रोटॉन्स और 14 न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट हैं अल्यूमिनियम के न्यूक्लियस के अंदर। तो मास नंबर को हम डिफाइन कर सकते हैं टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स न्यूक्लियस के अंदर एटम के कितने प्रेजेंट हैं। तो इसको हम लिखते कैसे हैं? सिंबल एलिमेंट का लिखेंगे और उसके लेफ्ट साइड ऊपर मास नंबर लिखा जाता है, नीचे एटॉमिक नंबर लिखा जाता है। अब जैसे ये नाइट्रोजन का लिखा हुआ है तो नाइट्रोजन का सिंबल एन हो गया, 14 ऊपर की तरफ लिखा गया है क्योंकि इसका मास 14 हो गया और एटॉमिक नंबर नीचे आ गया। तो ये दोनों नंबर हैं, ऊपर मास नंबर नीचे एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर मतलब टोटल प्रोटॉन्स सात हैं और टोटल प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स 14 हैं।